आदरणीय बंधुओं, माताओं व मेरी प्यारी बहनों, राधे राधे। आप सभी का हमारे YouTube चैनल JeevanKiDhaara पर बहुत बहुत स्वागत है। बंधुओं, आज हम इस वीडियो में कार्तिक मास महात्म का पहला अध्याय सुनेंगे, जिसे सुनने सुनाने से भगवान श्री हरि की कृपा से पापों का नाश होता है, बैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है। कथा महात्म सुनने के बाद यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो को शेयर व लाइक भी जरूर करें। बंधुओं, कार्तिक माह भगवान श्री हरि का प्रिय माह है। इस माह में किया गया थोड़ा सा भी जप तप व्रत दान मनुष्य को अनंत फल देने वाला होता है। बंधुओं, कार्तिक महात्म के अनुसार कार्तिक मास व्रत के पांच अंग हैं। प्रातः स्नान, तुलसी पूजन, हरि जागरण, कथाओं का श्रवण, दीप दान व उद्यापन। इन पांच अंगों का पालन करने पर कार्तिक मास के व्रत का महाफल प्राप्त होता है। इसलिए अपनी श्रद्धा भक्ति के अनुसार मनुष्य को जो हो सके, जितना हो सके, इन नियमों को धारण करना चाहिए। आज हम इस वीडियो में कार्तिक मास महात्म का पहला अध्याय सुनेंगे, जो कि इस प्रकार है। नैमिषारण्य तीर्थ में श्री सूत जी महाराज अट्ठासी हजार शौनकादि ऋषियों से बोले, अब मैं आपके सामने कार्तिक महात्म की श्रेष्ठ कथा कहता हूँ, जिसे सुनकर मनुष्य सब प्रकार के पापों से छूटकर अंत में बैकुंठ को प्राप्त कर लेता है। सूत जी कहने लगे, भगवान श्री कृष्ण से आज्ञा लेकर नारद जी के चले जाने पर सत्यभामा प्रसन्न होकर श्री कृष्ण से बोली, हे नाथ, मैं कृतार्थ हुई, मेरा जीवन सफल हो गया, मेरे माता पिता धन्य हैं और मैं भी धन्य हूँ, जिन्होंने मुझ जैसी त्रिलोक सुंदरी को जन्म दिया, जो आपकी सोलह हजार रानियों में सबसे अत्यधिक प्यारी महारानी हुई। मैंने वह कल्प वृक्ष आदि पुरुष आपके साथ नारद जी को विधि विधान पूर्वक दान में दे दिया, जिसकी बात को मृत्यु लोक में रहने वाले कोई भी मनुष्य तथा जीव जंतु नहीं जानते।
आज वही कल्प वृक्ष मेरे आंगन में सदा लहराया करता है। हे स्वामी, अब इस समय मैं आपकी प्रिय पत्नी हूँ, इसलिए अब मैं आपसे कुछ पूछना चाहती हूँ। यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो विस्तार पूर्वक कहिए, जिसे सुनकर मैं अपने हित के लिए कोई कार्य कर सकूं, जिसके करने से कल्प पर्यंत भी आप मुझसे विमुख न हो पाएं। सूत जी कहने लगे, सत्यभामा के ऐसे आश्चर्यपूर्ण वचनों को सुनकर भगवान श्री कृष्ण हंसते हुए सत्यभामा की बाह पकड़कर तथा अनुचरों को वहीं पर रोककर कल्प वृक्ष के नीचे चले गए और बोले, हे प्रिय, सोलह हजार स्त्रियों में से तुम मुझे प्राणों के समान प्यारी हो। तुमसे ज्यादा मुझे और कोई रानी प्रिय नहीं है। तुम्हारे लिए देवताओं और देवराज इंद्र से भी मैंने विरोध किया था। इस विषय में मैं तुमसे कुछ अद्भुत बात कहता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो। हे सुलोचने, एक दिन मैं तुम्हारे साथ गरुड़ पर सवार हो इंद्रलोक को गया। वहां जाकर मैंने इंद्र से कल्प वृक्ष मांगा। तब इंद्र के मना कर देने पर गरुड़ का इंद्र से घोर युद्ध हुआ। गोलोक में गौओं और गरुड़ के युद्ध में गरुड़ की चोंच से गौओं के कान और पूंछ कटकर जो पृथ्वी पर गिरे तो उनके कान से तंबाकू और पूंछ से गोभी तथा जो रक्त बहा उससे मेहंदी उत्पन्न हुई, जिनके सेवन करने से मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती। और गौओं के सींग से गरुड़ के तीन पंख पृथ्वी पर गिर पड़े, जिनसे नीलकंठ, मोर और चकवा चकवी उत्पन्न हुए, जिनके दर्शन से गरुड़ जी के दर्शनों के बराबर फल होता है और मेरे लोक की प्राप्ति होती है। भगवान कहने लगे, हे प्रिय, जब मैं तुम्हें हर चीज दे सकता हूँ, हर एक कार्य पूरा कर सकता हूँ और हर बात तुमसे कह सकता हूँ, तो क्या तुम्हारे आश्चर्यजनक प्रश्न का उत्तर न दूंगा? हे प्रिय, तुम्हें जो पूछना है सो पूछो, मैं बताऊंगा। यह सुनकर सत्यभामा बोली, हे नाथ, पूर्व जन्म में मेरा कैसा स्वभाव था, मैं किसकी पुत्री थी, मैंने कौन से दान व्रत तथा तप किए थे, जिससे मुझे मृत्यु लोक में जन्म लेना पड़ा और ऐसे कौन से शुभ कार्य किए कि यहाँ आकर आपकी अर्धांगिनी हुई और आप गरुड़ पर सवार होकर मुझे अपने साथ में लिए इंद्रादि देवताओं के स्थान में घूमते हो। तब भगवान कहने लगे, हे प्रिय, एकाग्रचित होकर सुनो। तुम पूर्व जन्म में जो कुछ थी और जिस पुण्य कारक व्रत का तुमने अनुष्ठान किया था, वह सब मैं बताता हूँ। सतयुग के अंत में मायापुरी के भीतर अत्रिकुल में उत्पन्न एक ब्राह्मण रहते थे, जो देव शर्मा नाम से प्रसिद्ध थे। वे वेद वेदांगों के प्रांगत विद्वान, अतिथि सेवी, अग्निहोत्र परायण और सूर्य व्रत के पालन में तत्पर रहने वाले थे। प्रतिदिन सूर्य की आराधना करने के कारण वे साक्षात दूसरे सूर्य की भांति तेजस्वी जान पड़ते थे। उनकी अवस्था अधिक हो चली थी। ब्राह्मण के कोई पुत्र नहीं था, केवल एक पुत्री थी जिसका नाम गुणवती था। उन्होंने अपने चंद्र नामक शिष्य के साथ उसका विवाह कर दिया। वे उस शिष्य को ही पुत्र की भांति मानते थे और वह जितेंद्रिय शिष्य भी उन्हें पिता के तुल्य समझता था। एक दिन वे दोनों गुरु शिष्य कुश और समिधा लाने के लिए गए और हिमालय के शाखाभूत पर्वत के वन में इधर उधर भ्रमण करने लगे। इतने में ही उन्होंने एक भयंकर राक्षस को अपनी ओर आते देखा। उनके सारे अंग भय से कांपने लगे। वे भागने में भी असमर्थ हो गए। तब तक उस काल रूपी राक्षस ने उन दोनों को मार डाला। उस क्षेत्र के प्रभाव से तथा स्वयं धर्मात्मा होने के कारण उन दोनों को मेरे पार्षदों ने बैकुंठ धाम में पहुंचा दिया। उन्होंने जो जीवन भर सूर्य पूजन किया था, उस कर्म से मैं उनके ऊपर बहुत संतुष्ट था। सूर्य, शिव, गणेश, विष्णु तथा शक्ति के उपासक भी मुझे ही प्राप्त होते हैं। जैसे वर्षा का जल सब ओर से समुद्र में ही जाता है, उसी प्रकार इन पांचों के उपासक मेरे ही पास आते हैं। मैं एक ही हूँ, तथापि लीला के अनुसार भिन्न भिन्न नाम धारण करके पांच रूपों में प्रकट हुआ हूँ। ठीक उसी तरह जैसे कोई देवदत्त नामक एक ही व्यक्ति पुत्र पिता आदि भिन्न भिन्न नामों से पुकारा जाता है, परंतु देवदत्त वास्तव में एक ही है।
जब वह दोनों विमान पर चढ़े हुए सूर्य के समान तेजस्वी रूपवान चंदन और माला धारण किए हुए बैकुंठ में आए, तब मेरे ही पास दिव्य लोक में रहने लगे। इति कार्तिक मास महातम पहला अध्याय समाप्त। बोलो विष्णु भगवान की जय। बंधु, भगवान श्री हरि की कृपा आप वे आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। आपका घर आंगन खुशियों से महकता रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।